Hello, my dear young viewers and my dear friends. How are you? I hope you all will be fine and happy. And also, you were waiting waiting for your result. I know it. और uh, आपका वेलकम है मेरे चैनल में Naayab Thoughts In English में। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं In the Kingdom of Fools, class ninth English moments का चैप्टर है ये, chapter number 4, In the Kingdom of Fools, written by A K Ramanujan. Chapter का जो थीम है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और चैप्टर के थीम में ये बताया हुआ कि एक जो, जो फूल्स होते हैं, जो मूर्ख होते हैं, उनकी अगर कोई चीज़ उन्होंने लालच करने के लिए हमें दी हुई है तो हमें उस पर लालच नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो मूर्ख होते हैं उनके दिमाग का कुछ नहीं पता चलता कि कब वो कैसा क्या व्यवहार करें, चाहे उनके ऑफ़र कितने मर्जी अट्रैक्टिव क्यों ना हो, लेकिन हमें उनके हिसाब से उनके लालच में नहीं पड़ना चाहिए। Okay, now in the kingdom of the fools a foolish king and the minister make foolish laws. और आपको पता है कि किंगडम ऑफ फूल्स में, मूर्खों के राज्य में राजा भी मूर्ख है, मंत्री भी मूर्ख है। उन्होंने मूर्खता वाले जो है वो नियम कानून बना रखे हैं। रात में सब जागते हैं और दिन के टाइम सब सोते हैं। बड़े अजीब अजीब से जो है नियम कानून उन्होंने बना रखे हैं। ये तो एक एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं आपको। और लोग उनको फॉलो करते हैं। क्यों <clears throat> लोग फॉलो करते हैं? मौत के डर से। जो भी उसे फॉलो नहीं करेगा उसको डेथ पेनल्टी है। और जब गुरु और डिसिपल, गुरु और एक चेला जो है वो यहाँ पर पहुँचते हैं, किंगडम ऑफ फूल्स में पहुँचते हैं, गुरु जो है वो जब वहाँ के हालात देखता है, वहाँ के नियम कानून देखता है, तो ही डिसाइडेड टू लीव इट. उस वह निर्णय करता है कि मैं यहाँ से छोड़कर चला जाऊँगा, और वह समझ जाता है कि ये इस जगह पर रुकना खतरनाक है। The disciple does not leave, लेकिन डिसिपल लालच में पड़ जाता है, जो शिष्य लालच में पड़ जाता है और वो लालच में पड़ के वहीं रुक जाता है और परेशानी में भी पड़ता है। और जैसे ही उसको फांसी की सज़ा दी जा रही होती है तभी गुरु आ जाते हैं और very cleverly he saved him, उसको बचा लेते हैं। बाद में क्या होता है, गुरु को और चेले को लोग जो है अपने किंगडम का जो है राजा चुनने के लिए कहते हैं और मंत्री चुनने के लिए कहते हैं। Okay, now I am going to explain the lesson In the Kingdom of Fools. Now it is believed that fools are so dangerous that only very wise people can manage them. ये विश्वास किया जाता है कि जो मूर्ख होते हैं वो बहुत खतरनाक होते हैं, सिर्फ उन्हें कौन मैनेज कर सकता है, उन्हें कौन सही रास्ते पे ला सकता है, जो वाइस होते हैं। Who are the fools in this story? इस कहानी में कौन मूर्ख है? What happens to them? उनको क्या होता है? In the kingdom of fools, both the king and the ministers were idiots. Kingdom of fools में, मूर्खों के राज्य में राजा और मंत्री दोनों ही मूर्ख हैं, बिल्कुल बेवकूफ हैं।
They did not want to run things like other kings. वह दूसरे राजाओं की तरह अपने राज्य में चीज़ें नहीं चलाते। So they decided to change night into day and day into night. और इसीलिए उन्होंने निर्णय किया कि वो रात को दिन में बदल देंगे और दिन को रात में। They ordered that everyone should be awake at night. उन्होंने आदेश दिया कि हर कोई रात को जागेगा। Till their fields and run their businesses only after dark. उन्होंने कहा अपने खेतों में जो जुताई करनी है और जो अपने काम चलाने हैं वो सब कुछ अंधेरे के बाद होगा, मतलब अंधेरे में होगा। And go to bed as soon as the sun came up. और जैसे ही सूर्य उगने लगेगा और सब के सब बिस्तर पर सोने चले जाएँगे। Anyone who disobeyed would be punished with death. और राजा ने घोषणा की जो भी इस आज्ञा का पालन नहीं करेगा उसको मृत्यु दी जाएगी। The people did as they were told for fear of death. लोगों ने वही किया मौत के डर से। क्या किया मौत के डर से? रात को दिन में बदल दिया, दिन को रात में बदल दिया। The king and the minister were delighted at the success of their project. और अपनी योजना पे राजा और मंत्री बड़े खुश हुए। One day a guru and his disciple arrived in the city. एक दिन गुरु और चेला इस शहर में आए। It was a beautiful city. ये तो बड़ा ही सुंदर शहर था। It was broad daylight. ये पूरे दिन दहाड़े समय का टाइम था। But there was no one about. लेकिन पूरे भरे दिन के अंदर कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। Everyone was asleep. हर कोई सो रहा था। Not a mouse stirring. एक भी चूहा तक भागता दौड़ता नहीं दिख रहा था। Even the cattle had been taught to sleep by day. यहाँ तक कि मवेशियों को, जानवरों को भी दिन में सोना सिखाया गया था। The two strangers were amazed. दोनों के दोनों स्ट्रेंजर, गुरु और चेला, बहुत हैरान हुए। By, by what they saw around them, कि उन्होंने जो कुछ आसपास देखा सब बहुत हैरान हुए। क्या देखा आसपास? That nobody was there, even the animals were sleeping and there was a peace and silent and nobody was seen by them. Now and wandered around town till evening. शाम तक वो पूरे, अ, उस कस्बे में घूमते रहे। When suddenly the whole town woke up. शाम होने पर ही जैसे ही अंधेरा हुआ हर कोई जाग गया। And went about its nightly, uh, nightly business. और रात के समय अपने अपने काम करने लगा। वेरी स्ट्रेंज ना। The two men were hungry. वे दोनों आदमी, who are these, uh, two men? Guru and disciple. गुरु और चेला बहुत भूखे थे। Now that the shops were open, अब दुकानें खुली। They went to buy some groceries. वह कुछ दुकानों से पंसारी परचूने की दुकान से कुछ खरीदने गए। टू देयर एस्टॉनिशमेंट, उनकी हैरानी का ठिकाना नहीं था। They found that everything cost the same. उन, उन्होंने पाया हर चीज़ की कीमत एक ही है। अ सिंगल डूडू, डूडू क्या होता है? एक करेंसी है ये। Whether They bought a measure of rice, चाहे वे एक किलो चावल लें और अ बंच ऑफ बनानास या फिर बनाना का गुच्छा लें। It cost a dudu, सबकी कीमत एक डुडू थी। The guru and his disciple were delighted, गुरु और चेला बड़े ही खुश हुए, बड़े आनंदित हुए वो। They had never heard of anything like this, उन्होंने कभी ऐसा कुछ नहीं सुना था। They could buy all the food they wanted for a rupee, और एक रुपए के अंदर जो कुछ भी वह चाहते थे उन्होंने खरीद लिया। When they had cooked and eaten, जब उन्होंने भोजन पका चुके और खाया, the guru realized that this was a kingdom of fools. गुरु ने महसूस किया कि ये मूर्खों का राज्य है। And it would not be a good idea for them to stay there, और उनके लिए ये अच्छा विचार नहीं होगा यहाँ पर ठहरना। This is no place for us, let us go, he said to his disciple. उन्होंने अपने शिष्य से कहा, ये जगह रहने लायक हमारे लिए नहीं है, आओ चलें। But the disciple did not want to leave the place, लेकिन शिष्य जगह को छोड़ने को तैयार ना था। Everything was cheap here, सब कुछ वहाँ पर बहुत सस्ता था। All he wanted was good cheap food, और सबसे all he wanted was good, जो कुछ भी वह चाहता था सब कुछ अच्छा था। चीप फूड, सस्ता भोजन। The Guru said, गुरु ने कहा, they are all fools, ये सभी के सभी मूर्ख हैं। They won't last very long, इनकी ज़िंदगी, इनका समय ज़्यादा लंबा नहीं चलेगा। And you can't tell what they will do to you next, और तुम नहीं कह सकते कि अब अगली बार ये क्या करने वाले हैं। But the disciple would not listen to the guru's wisdom, लेकिन गुरु, शिष्य ने गुरु की बुद्धिमानी की बातें नहीं सुनी। He wanted to stay, वह रुकना चाहता था वहाँ पे। The guru finally gave up and said, gave up बेटा एक फ्रेज होता है जिसका मतलब है छोड़ना, और गुरु ने अंत में छोड़ दिया और कहा, do what you want, I am going, and और जो तुम्हारा मन करे वो करो, मैं जा रहा हूँ। एंड लेफ्ट, और चले गए। The disciple stayed on, यहाँ पर शिष्य यहीं रुका। Ate his fill every day, रोज अपना पेट ज़रूरत से ज़्यादा भर भरता। बनानाज एंड घी, केले, घी, चावल, गेहूँ। And grew fat like a street side sacred bull, और उतना मोटा हो गया जैसे गली में पलने वाला कोई बुल। बुल क्या, बुल क्या होता है? बुल होता है जो गली में सांड, बैल सांड घूमते रहते हैं, उन्हें कहते हैं। इतना मोटा हो गया। वन ब्राइट डे, एक उजले दिन में, a thief broke into a rich merchant's house, एक चोर ने एक अमीर मर्चेंट के घर में, व्यापारी के घर में घुसकर चोरी की। He had made a hole in the wall, उसने दीवार के अंदर एक छेद किया। एंड स्नीक्ड इन, और चुपचाप, स्नीक का मतलब कम्स स्टील्थली है ना, और बहुत चुपके चुपके अंदर घुस गया। And as he was carrying out his loot, जैसे ही वो लूट, लूट का सामान, लूट हिंदी का वर्ड है, इंग्लिश में भी होता है ये, और जैसे ही उसने लूट का सामान बाहर निकालना चाहा, the wall of the old house collapsed on his head, And killed him on the spot. वह पुरानी दीवार ढह गई, गिर गई उसके सिर के ऊपर और वो उसी समय वहीं के वहीं मर गया। His brother ran to the king and complained. और चोर का भाई दौड़ा दौड़ा राजा के पास गया, उसने शिकायत की, your highness Maharaj, when my brother was pursuing his ancient trade, जब मेरा भाई अपने पुराने पूर्वजों के काम को कर रहा था, पूर्वजों के काम को परस्यू कर रहा था, देखिए काम क्या है, चोरी करना, तो इसका मतलब उनके जो पूर्वज थे वो भी क्या काम करते थे, चोरी का काम करते थे। देखिए बहुत ही व्यंग है, बहुत ही फन है इसके अंदर, लैंग्वेज के अंदर। ए के रामानुजन ने बहुत ही बेहतरीन लैंग्वेज के अंदर इसको लिखा है कि जब मेरा भाई अपने पूर्वजों के व्यवसाय को कर रहा था, a wall fell on him and killed him, एक दीवार उसके ऊपर गिरी और उसको मार दिया। The merchant is to blame, ये व्यापारी इसके लिए दोषी है, व्यापारी का घर है तो व्यापारी दोषी है। He should have built a good strong wall, इसे अच्छी और ताकतवर दीवार बनानी चाहिए थी। You must punish the wrong doer, अरे गलत काम करने वाले को महाराज आप सजा दीजिए। And compensate the family for this injustice, और मेरे परिवार को जो है पैसा दीजिए इस अन्याय के विरुद्ध। देखिए देखिए आकर के कैसे चोर का भाई आकर के कह रहा है, व्यापारी खड़ा है, राजा से शिकायत हो रही है। The king said justice will be done, राजा ने कहा न्याय किया जाएगा, डोंट वरी, चिंता मत करो। And at once summoned the owner of the house, और उसी समय समन का मीनिंग टू कॉल, घर के मालिक को बुला लिया गया। व्हेन द मर्चेंट अराइव्ड, जैसे ही, अ, व्यापारी आया, द किंग क्वेश्चन्ड हिम, राजा ने उससे सवाल किया, what is your name? Such and such your highness, महाराज ये, ये मेरा नाम है। Were you at home when the dead man burgled your house? क्या तुम घर पर थे उसी समय जब ये मरने वाले आदमी ने तुम्हारे घर में चोरी की? यस माय लॉर्ड, हाँ महाराज। He broke in and the wall was weak, उसने मेरे घर को तोड़कर अंदर घुसा, दीवार कमजोर थी। It fell on him, वो उसके ऊपर गिर गई। The accused pleads guilty, और जो एक्यूज्ड है, जो दोषी है, वो म-, अ, दो, अपने दोष के लिए माफ़ी माँगता है। Your wall killed this man's brother, और तुम्हारी दीवार से इस आदमी के भाई की मृत्यु हो गई। You have murdered a man, तुमने एक आदमी का कत्ल किया है। We have to punish you, हम तुम्हें सजा देंगे, हमें तुम्हें सजा देनी होगी। Lord said the helpless merchant, मेरे महाराज असहाय व्यापारी ने कहा, it did not put up the wall, I did not put up the wall, मैंने तो दीवार नहीं बनाई थी। It is really the fault of the man who built the wall, ये तो उस आदमी का दोष है जिसने दीवार बनाई। He did not build it right, उसने यह अच्छी दीवार नहीं बनाई। You should punish him, आपको उसे सजा देनी चाहिए। Who is that, वे कौन है? My lord, this wall was built in my father's time, ये दीवार तो मेरे पिता के समय में बनी। मर्चेंट ने कहा कि मेरे पिता के समय में बनी।
I know the man, मैं उस आदमी को जानता हूँ। He is an old man now, वह तो अब बूढ़ा आदमी हो चुका है। He lives nearby, वह नज़दीक ही रहता है। The king sent out messengers to bring in the bricklayer who had built the wall. राजा ने अपने संदेशवाहकों को भेजा उस दीवार बनाने वाले को जिसने उस दीवार को बनाया। They brought him, वे उसे ले आए। टाइड हैंड एंड फुट, उसके हाथ पैर बाँध करके उसे ले आए। किसे? ब्रिकलेयर को, जिसने मकान बनाया था, जिसने दीवार बनाई थी। You here, did you build this man's wall in the father's time? अच्छा, तुम यहाँ पर आ गए हो, तुमने इस आदमी के घर में उसके पिता के समय में दीवार बनाई। Yes my lord I did, हाँ मेरे महाराज मैंने बनाई। What kind of wall is this that you build? किस तरह की दीवार तुमने बनाई? It has fallen on a poor man and killed him. ये दीवार तो उस बेचारी आदमी पे गिरी और उसे मार दिया। You have murdered him, तुमने तो इसका कत्ल कर दिया। You have to punish you by death, तुम्हें मृत्यु का की पनिशमेंट, मृत्यु की सजा दी जाएगी। Before the king could order the execution, इससे पहले राजा फांसी का हुक्म देता। द पुअर ब्रिकलेयर प्लीडेड, वह बेचारा दीवार बनाने वाला मिस्त्री अपने प्लीडेड गिड़गिड़ाने लगा। Please listen to me before you give your orders, कृपया मेरी बात सुन लीजिए अपने आदेश देने से पहले। It's true I built this wall and it was no good, ये सच है कि मैंने दीवार बनाई और ये अच्छी नहीं थी। But that was because my mind was not on it, लेकिन उस समय मेरा दिमाग उस दीवार बनाने पर था ही नहीं। I remember very well a dancing girl, मुझे अच्छी तरह याद है वो नाचने वाली लड़की, who was going up and down that street all day with her anklets jingling, और वो लड़की जो कि बार बार गली में से आ जा रही थी अपने पैरों में झनझन करती हुई पाजेबें पहन करके। And I could not keep my eyes और my mind on the wall, मैं ना तो अपनी आँखें ना अपना दिमाग उस दीवार को बनाने में रख पाया। I was building, जिसे मैं बना रहा था। You must get that dancing girl, आपको उस नाचने वाली लड़की को लेना चाहिए, बुलाना चाहिए। I know where she lives, मैं जानता हूँ वह कहाँ रहती है। You are right, the case deepens, तुम सही कहते हो, ये केस तो और ज़्यादा गहरा होता जा रहा है, और ज़्यादा सीरियस होता जा रहा है। You must look into it, we must look into it, हमें इसमें ध्यान से देखना चाहिए। It is not easy to जज सच कॉम्प्लिकेटेड केसेस, ऐसे कॉम्प्लिकेटेड केसेस, मुश्किल केसेस को जज करना बड़ा मुश्किल होता है। Let us get that dancer, जाओ उस डांसर को लेकर आओ। वेर एवर she is, जहाँ भी वह है।
The dancing girl now an old woman, वह नाचने वाली लड़की अब बूढ़ी औरत हो चुकी थी, came trembling to the court, कांपती हुई दरबार में आती है। Did you walk up and down that street many years ago? क्या तुम इस गली में बार बार तुमने चक्कर लगाए थे? While that poor man was building a wall, जब ये बेचारा आदमी दीवार बना रहा था। Did you see him? क्या तुम इसे देखती हो? क्या तुम इसे जानती हो? Yes my lord, हाँ मेरे मालिक, हाँ महाराज। I remember it very well, मैं इसे बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। So you did did walk up and down, क्या तुमने गली में इधर उधर चक्कर लगाए? विद योर एंकलेट्स जिंगलिंग, अपनी बजती हुई पाजेबों के साथ। You were young and you distracted him, तुम युवा थी, तुमने इसका ध्यान भटका दिया। So he built a bad wall, इसलिए इसने इतनी बुरी दीवार बनाई। It has fallen on a poor burglar, ये दीवार बेचारे उस चोर पर गिरी एंड किल्ड हिम, और उसे मार दिया। You have killed an innocent man, तुमने एक मासूम व्यक्ति की हत्या की है। You will have to be punished, तुम्हें सजा मिलनी ही होगी। She thought for a minute and said, उसने डांसिंग गर्ल ने एक मिनट सोचा और कहा, माय लॉर्ड वेट, मेरे महाराज इंतजार कीजिए। I know now why I was walking up and down that street, मुझे याद आया कि मैं गली में इधर उधर चक्कर क्यों लगा रही थी। I had given some gold to the goldsmith, मैंने थोड़ा सा सोना उस सुनार को दिया था to make some jewellery for me, जिससे कि वो मेरे लिए कुछ जेवरात बना पाए। He was a lazy scoundrel, वह तो बड़ा ही आलसी और ठग था। He made so many excuses, उसने बहुत सारे बहाने बनाए। Said he would give it now and he would give it then, उसने कहा कि वो आज दे देगा, अब वो कल दे देगा। And so on all day, और सारा दिन उसने मुझसे बहाने बनाए। He made me walk walk up and down to his house a dozen times, उसने एक दर्जन बार इस गली में मुझसे चक्कर लगवाए। That was when this bricklayer saw me, और तब इस राजमिस्त्री ने मुझे देखा। It's not my fault my lord, मेरे महाराज ये मेरा दोष नहीं है। It is the damn goldsmith's fault, और ये उस बुरे सुनार का दोष है। Poor thing, she is absolutely right, बेचारी औरत ये तो बिल्कुल सही कहती है। थॉट द किंग, राजा ने सोचा। वेइंग द एविडेंस, उन्होंने सबूत को हाथ में लेकर के तोला। We have got the real culprit at last, अब हमें अंत में सच्चा अपराधी मिल गया है। गेट द गोल्डस्मिथ, उस सुनार को लाओ। Wherever he is hiding at once, जहां पर भी वह छुपा हुआ है इसी समय लाओ। The king's bailiff searched for the goldsmith, राजा के जो इंस्पेक्टर थे, पुलिस वाले थे, जो भी मंत्री थे, वो सब के सब सुनार के सर खोज में चले गए। Who was hiding in the corner of his shop, जो कि अपनी दुकान के कोने में छुप कर बैठा था। When he heard the accusation against him, जैसे ही उसने सुना अपने सिर पर लगा हुआ उसके खिलाफ लगा दोष, he had his own story to tell, उसकी तो अपनी ही कहानी थी कहने के लिए। माय लॉर्ड, उसने कहा, मेरे महाराज, I am a poor goldsmith, मैं तो बहुत ही गरीब सुनार हूँ। It is true I made this dancer come many times to my door, ये सच है कि मैंने इस डांसर को अपने दरवाजे पे दर्जनों बार बुलाया। I gave her excuses, मैंने बहाने भी बनाए, because I could not finish making her jewellery before I finish the rich merchant's order, और मैं इसकी ज्वेलरी नहीं बना सकता था, पहले मुझे इस, अ, अमीर व्यापारी का ऑर्डर पूरा करना था। They had a wedding coming, उनके यहाँ शादी आ रही थी, and they would not wait, और वह इंतजार नहीं कर सकते थे। You know how impatient rich man are, महाराज आप तो जानते ही हैं कितने अधीर होते हैं, बिना धैर्यवान होते हैं अमीर लोगों, अमीर लोग जिन्हें हर चीज़ जल्दी से जल्दी चाहिए। Who is this rich merchant who kept you from finishing this poor woman's jewelry? वो कौन है अमीर व्यापारी जिसने तुम्हें इस बेचारी औरत के जेवरातों को पूरा नहीं करने दिया? Made her walk up and down, इसे बार-बार गली के चक्कर लगवाए। Which distracted this bricklayer, इस वजह से इस राजमिस्त्री का ध्यान भटका। Which made a mess of his wall, जिसने इस दीवार को बहुत बुरा बनाया। Which has now fallen on an innocent man, जो कि एक निर्दोष मासूम आदमी के ऊपर गिरी और उसे मार दिया, और उसको मार दिया। Can you name him, क्या तुम उसका नाम बता सकते हो? The goldsmith name the merchant, और सुनार ने उस व्यापारी का नाम बताया। And he was none other than the original owner of the house, और वह और कोई नहीं था, उसी घर का ओरिजिनल ओनर था, उसी घर का जो था वो ओनर, ओनर कौन होता है, मालिक था। और of the house whose wall had fallen, जिसकी दीवार गिर चुकी थी। Now justice had come full circle, अब न्याय पूरे, अ, घेरे में आ चुका है। थॉट द किंग, राजा ने सोचा। बैक टू द मर्चेंट, वापस व्यापारी की ओर मुड़ा। When he was rudely summoned back to the court, उसको रूखेपन से बुला भेजा अपने दरबार में। ही अराइव्ड क्राइंग, और मर्चेंट जो है रोता हुआ आया। It was not me but my father who ordered the jewellery, ये मैं नहीं था, ये मेरे पिता ने उस ज्वेलरी का आदेश दिया था। He is dead, वह तो मर चुके हैं। I am innocent, मैं तो बिल्कुल इनोसेंट हूँ, मैं तो निर्दोष हूँ, मासूम हूँ।
But the king consulted his minister and ruled decisively. लेकिन राजा ने अपने मंत्रियों से सलाह की और डिसिसिवली का मीनिंग डिसाइड किया और क्या डिसाइड किया, रूल्ड डिसिसिवली, और पूरा अच्छे ढंग से उसको जो है रूल करते हुए और शासन करते हुए उसको पूरे ढंग से उन्होंने कंसल्ट किया। It's true your father is the true murderer. ये सच है कि तुम्हारे पिता सच्चे कत्ल करने वाले हैं। He is dead, वह मर चुके हैं। But somebody must be punished in his place. लेकिन किसी ना किसी को तो उनकी जगह सजा मिलनी ही चाहिए। You have inherited everything from that criminal father of yours. तुमने तो अपने अपराधी पिता से सब कुछ अप लिया है ना। His riches, उनकी अमीरी, as well as his sins, और उनके पाप भी तो लिए हैं। I knew at once, मैं तो उसी समय जान गया था। Even when I first set eyes on you, जैसे ही मैंने तुम पर नज़र रखी थी मैं तो पहले ही समझ गया था कि तुम मासूम नहीं हो, तुम निर्दोष नहीं हो, तुम अपराधी हो। That you were at the root of this horrible crime, कि तुम ही इस भयानक अपराध की जड़ में हो। You must die, तुम्हें तो मरना चाहिए। And he ordered a new stake to be made, और उसने एक नया फांसी का फंदा बनाने का आदेश दिया। As the servant sharpened the stake, जैसे ही जो नौकर थे वह उस स्टेक को, फंदे को बनाने के लिए शार्प तेज कर रहे थे। And got it easy for the final impaling of the criminal, और तैयार कर दिया था उस अपराधी को फांसी पर अंतिम रूप से लटकाने के लिए। It occurred to the minister that the rich merchant was somehow too thin, और तभी पता लगा मंत्रियों को कि यह अमीर व्यापारी इतना ज़्यादा पतला था to be properly executed on the stake, और फांसी के फंदे के अंदर फिट नहीं बैठता था। He appealed to the king's common sense, और तभी राजा की कॉमन सेंस ने अपील की। राजा के कॉमन राजा के कॉमन सेंस में, राजा के दिमाग में एक बात आई। The king too worried about it, राजा भी इस बारे में बड़ा चिंतित हो गया। What shall we do, he said, अब हम क्या करेंगे, उसने कहा। When suddenly it struck him that all they needed to do was to find a man fat enough to fit the stake. तभी उसके दिमाग में विचार आया कि हमें एक ऐसे आदमी की ज़रूरत है जो कि इस फंदे के अंदर पूरा फिट आता है। The servants were immediately sent all over the town. जल्दी ही सारे के सारे नौकर कस्बे में भेज दिए गए। Looking for a man who would fit the stake, एक ऐसे आदमी की तलाश करने जो कि इस फंदे में पूरी तरह फिट बैठता है। And their eyes fell on the disciple, देखिए उनकी आंखें किस पर पड़ी, शिष्य के ऊपर पड़ी। Who had fattened himself for months, जो कि खा खा के मोटा हो गया था महीनों से। On bananas and rice and wheat and ghee, जो कि केला, चावल, गेहूं और घी खा खा करके मोटा हो गया था। उसके ऊपर सभी मंत्रियों की नज़र पड़ी।
What have I done wrong? अरे मैंने क्या गलत किया है? I am innocent, मैं तो निर्दोष हूँ। I am सन्यासी, मैं तो एक साधु संन्यासी हूँ। क्राइड, वह चिल्लाया। That may be true, ये सच हो सकता है, but it is a royal decree, लेकिन ये राजसी आदेश है, that we should find a man fat enough to fit the stake, कि हमें एक ऐसे आदमी की ज़रूरत है जो कि फांसी के फंदे पर बिल्कुल फिट आता हो। They said, उन्होंने कहा, किन्होंने? राजा के मंत्रियों ने, सिपाहियों ने। And carried him to the place of execution, और शिष्य को ले गए फांसी के स्थान पर। He remembered his wise guru's words, उसे याद आए अपने बुद्धिमान गुरु के शब्द। This is a city of fools, यह मूर्खों का शहर है। You don't know what they will do next, तुम नहीं जानते वह अगली बार क्या करने वाले हैं। While he was waiting for death, जबकि चेला शिष्य अपनी मृत्यु का इंतजार कर रहा था, he prayed to his guru in his heart, उसने अपने गुरु से प्रार्थना की अपने मन में, asking him to hear his cry wherever he was, और कहा कि जहाँ भी हो मेरी इस आवाज़ को, मेरे, मेरे रोने को सुन लो। The guru saw everything in a vision, और गुरु बहुत दूरदर्शी थे, उन्होंने सब कुछ देखा। He had magic powers, उनके अंदर जादुई ताकतें थी। He could see far, वह बहुत दूर तक देख सकते थे। And he could see the future as he could see the present and the past, जैसा कि वह भविष्य देख सकते थे, वर्तमान देख सकते थे और भूतकाल भी देख सकते थे। He arrived at once to save his disciple, वैसे ही वो पहुंच गए अपने शिष्य को बचाने। Who had got himself into such a scrape through love of food, और जो कि इस परेशानी में, मुसीबत में पड़ गया था भोजन के प्यार की वजह से। भोजन से बड़ा लगाव था उसे, that he was very much greedy and he had temptation, हर चीज़ की टेम्पटेशन थी क्योंकि सब कुछ बहुत सस्ता था, खा खा के इतना मोटा हो गया था और अब भोजन के प्यार की वजह से मुसीबत में आ गया। As soon as he arrived, जैसे जैसे ही गुरु पहुंचे, he scolded the disciple, उन्होंने चेले को डांटा, and told him something in a whisper, और उसके कान में कुछ धीमे धीमे कहा। Then he went to the king and addressed him, और उसके बाद गुरु राजा के पास गया और उसको संबोधित करते हुए कहा, ओ वाइजेस्ट ऑफ किंग्स, अरे बुद्धिमानों के राजा, हु इज ग्रेटर, कौन बड़ा है, द गुरु और द डिसिपल, गुरु बड़ा है कि शिष्य बड़ा है? ऑफ कोर्स द गुरु। राजा ने कहा, वाकई इसमें तो कहने की बात ही नहीं है, गुरु बड़ा है, नो डाउट अबाउट इट, इसमें तो कुछ शक ही नहीं है। वाई डू यू आस्क, तुम ऐसा क्यों पूछते हो? Then put me to the stake first, तो फिर मुझे फांसी पर पहले चढ़ाया जाए। Put my disciple to death after me, उसके बाद मेरे शिष्य को फांसी पर चढ़ाया जाए। ये देखिए दोनों की लड़ाई हो रही है गुरु शिष्य की। When the disciple heard this, जैसे ही शिष्य ने ये बात सुनी, he understood and began to clamor, और वैसे ही वह समझ गया और वह भी तेज तेज चिल्लाने लगा। मी फर्स्ट, पहले मुझे चढ़ाओ। You brought me here first, तुम मुझे यहाँ पहले लाए थे। Put me to death first, not him, मुझे पहले फांसी पर चढ़ाओ ना कि इन्हें। इन्हें किन्हें? गुरु को। The guru and the disciple now got into a fight.
गुरु और शिष्य दोनों के दोनों में लड़ाई होने लगी about who should go first, कि किसे पहले फांसी पर चढ़ना चाहिए। The king was puzzled by this behaviour. राजा परेशान हो गया उनके दोनों के इस व्यवहार से। He asked the guru, उसने गुरु से पूछा, why do you want to die, तुम मरना क्यों चाहते हो? We choose him because we needed a fat man for the stake. हमने इसे चुना है क्योंकि हमें अपने फंदे के लिए कोई मोटा आदमी चाहिए। You should not ask me such questions. तुम्हें मुझसे ये सवाल नहीं पूछने चाहिए। Put me to death first, मुझे पहले मौत पर चढ़ाओ। रिप्लाइड द गुरु, गुरु ने जवाब दिया। वाई, क्यों? There is some mystery here, ये यहाँ पर कुछ रहस्य है। As a wise man you must make me understand. अरे मैं तो बुद्धिमान हूँ, मुझे समझाओ। Will you promise to put me death if I tell you? अच्छा तुम मुझे फांसी पर चढ़ा दोगे ना अगर मैं तुम्हें सच्चाई बता दूं? आज द गुरु, गुरु ने कहा राजा से। The king gave him his solemn word. राजा ने उसे प्रॉमिस किया और अपने शब्द कहे। The guru took him aside. गुरु उसे एक और ले गया। Out of the servants earshot, सभी नौकरों के कानों से दूर। एंड विस्पर्ड टू हिम, उसके कान में धीरे धीरे कहा। Whispered meaning to speak in a low tone. Do you know why we want to die right now? आज तुम जानते हो हम दोनों क्यों इस समय ही मरना चाहते हैं? द टू ऑफ अस, हम दोनों। We have been all over the world, हमने पूरी दुनिया देखी है। But we have never found a city like this और अ किंग लाइक यू. लेकिन ना तो हमने ऐसा शहर देखा, ना ही आप जैसा राजा देखा। That stake is the stake of the god of justice. ये जो फांसी का फंदा है यह न्याय के भगवान का फंदा है। इट्स न्यू, ये नया है। It has never had a criminal on it. इस पर कभी कोई अपराधी नहीं चढ़ा है। Whoever dies on it first will be reborn as the king of this country. जो भी इस फंदे पर पहले मरेगा वो इस देश का राजा बनकर पैदा होगा। And whoever goes next will be the future minister of this country. और जो उसके बाद मरेगा वो इस देश का मंत्री होकर के जन्म लेगा। We are sick of our ascetic life. हम अपने संन्यासी जीवन से, साधु जीवन से बहुत दुखी हो चुके हैं। It would be nice to enjoy ourselves as king and minister for a while. बहुत अच्छा होगा अगर हम राजा और मंत्री बन करके मौज मस्ती करेंगे। Now keep you your word my lord. महाराज अब आपने जो अपने शब्द दिए हैं कि मुझे फांसी पर चढ़ाओगे तो उसका पालन करो। And put us to death me first, remember, याद रखो मुझे पहले फांसी पर चढ़ाओ। The king was now thrown into deep thought. राजा अब बहुत गहरे विचार में डूब गया। He did not want to lose the kingdom to someone else in the next round of life. वह अगले जन्म में अपना ये राज्य किसी को भी देना नहीं चाहता था। He needed time, उसे समय चाहिए था। So he ordered the execution postponed to the next day. इसलिए राजा ने फांसी की सजा को अगले दिन पर टाल दिया। And talked in secret with his minister, और अपने मंत्रियों से बड़े ही रहस्यमय रूप से बात की। It is not right for us to give over the kingdom to others in the next life. ये तो सही नहीं है कि हम अपना राज्य अगले जन्म में दूसरों को दे दें। Let us go on the stake ourselves.
आओ हम खुद फांसी के फंदे पर चढ़ें। And we will be reborn as king and minister again, और हम लोग फिर दोबारा राजा और मंत्री बनकर जन्म लेंगे। Holy man do not tell lies, ये पवित्र आदमी साधु लोग कभी झूठ नहीं बोलते। He said, राजा ने कहा। एंड द मिनिस्टर अग्रीड, और सारे मंत्री तैयार हो गए। So he told the executioners, और इसीलिए उन्होंने फांसी पर फांसी लगाने वालों से, जल्लादों से कहा, we will send the criminals tonight, हम आज की रात अपराधियों को भेज देंगे। When the first man comes to you put him to death first. और एग्जीक्यूशनर से कहा जल्लादों से, जो भी तुम्हारे पास पहला आदमी आए उसे फांसी के फंदे पर चढ़ा देना। Then do the same to the second man, और फिर दूसरे आदमी के साथ भी वही करना। Those are my orders, ये मेरे आदेश हैं। Don't make any mistake, कोई गलती मत करना। दैट नाइट, उस रात, the king and his minister went secretly to the prison. उस रात राजा और मंत्री बड़े ही सीक्रेटली, रहस्यमय रूप से जेल की तरफ गए, कारावास की ओर गए। Release the guru and the disciple, गुरु और चेले को छोड़ दिया। Disguise themselves as the two, और उनका भेष बदल करके दोनों के दोनों गए। And as arranged beforehand with loyal servants were taken to the stake and promptly executed. और जैसा कि पहले से ही तय हो चुका था, और उसके जितने भी नौकर थे राजा के, सबके सब स्वामी भक्त थे, और उन्होंने उनका कहना माना कि जो भी कोई पहले तुम्हारे पास आएगा और दूसरे नंबर पर आएगा उसको जल्दी से फांसी पर चढ़ा देना। तो उनके एग्जीक्यूशनर्स ने वही किया। देखिए, गुरु चेला को छोड़ दिया, राजा और उसके मंत्री आ गए। When the bodies were taken to be thrown to crows and vultures, और जैसे ही शरीर फेंके गए कौवों को और बाजों को उनके शरीर खाने के लिए, उनको फांसी लगा दी गई और उन्हें कौवों और चील को उनके शरीर फेंक दिए गए। द पीपल पैनिक्ड, लोग भयभीत हो गए। They saw before them the dead bodies of the king and the minister. उन्होंने देखा उनके सामने मृत शरीर पड़ा था राजा और मंत्री का। The city was in confusion, पूरा शहर असमंजस में पड़ गया, परेशानी में आ गया। ऑल नाइट दे मोर्न, सारी रात उन्होंने शोक प्रकट किया। And discuss the future of the kingdom, और अपने राज्य का भविष्य के बारे में सोचने लगे। Some people suddenly thought of guru and the disciple, कुछ लोगों ने अचानक सोचा गुरु और शिष्य के बारे में। And caught up with them as they were preparing to leave town unnoticed, और उन्हें तभी पकड़ लिया जब वो तैयारी कर रहे थे बिना दिखे हुए इस कस्बे को छोड़ के जाने का। We people need a king and a minister, said someone. किसी ने कहा हमें राजा और मंत्री की ज़रूरत है।
Others agreed, बाकी लोग भी सहमत हो गए। They begged the guru and the disciple, उन्होंने गिड़गिड़ा कर गुरु और शिष्य से कहा, to be their king and their minister, कि वो उनके राजा और मंत्री बन जाएं। It did not take many arguments to persuade the disciple, और it did not take many arguments, और ज़्यादा बहसबाजियाँ नहीं करनी पड़ी चेले को मनाने के लिए। But it took longer to persuade the guru, लेकिन बहुत लंबा समय लगा गुरु को मनाने में। They finally agreed to rule the kingdom of the foolish king and the silly minister. अंत में वे सहमत हो गए मूर्ख राजा और मूर्ख मंत्री के राज्य को पर शासन करने के लिए। ऑन द कंडीशन, एक शर्त पर, that they could change all the old laws, एक शर्त पर कि वह सारे के सारे पुराने नियमों को बदल देंगे। फ्रॉम देन ऑन, और तब से, night would again be night, रात फिर से रात हो गई, and day would again be day, और दिन फिर से दिन हो गया। And you could get nothing for a dudu, और तुम्हें कुछ भी एक डुडू का नहीं मिलेगा। It became like any other place, और सब चीज़ों की कीमतें बाकी जगहों की तरह हो गईं। आ कन्नड़ा फोक टेल, कन्नड़ की एक लोक कहानी है ये, रिटन बाय ए के रामानुजन्स, फोक टेल्स फ्रॉम इंडिया, उनकी बुक है फोक टेल्स फ्रॉम इंडिया, उसमें से एक स्टोरी ली हुई है माय डियर स्टूडेंट्स। और कैसा लगा आपको चैप्टर? बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, कभी भी भूल कर मत जाइएगा मूर्खों के शहर में। मूर्ख कब क्या कर दें अगली बार कुछ नहीं पता, अपना दिमाग रखिए। Okay now my dear students, next video तक के लिए गुड लक एंड गुड बाय।